नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Kedar Patil. मैं एक hernia स्पेशलिस्ट हूँ, पुणे में प्रैक्टिस करता हूँ। तो इस वीडियो में हम देखेंगे Inguinal Hernia के बारे में, जिसे जांघों वाला hernia, जांघों में होने वाला hernia भी कहा जाता है। तो ये hernia जो है पुरुषों में ज़्यादा तरीके से देखा जाता है, नब्बे फीसदी पुरुषों में होता है, सिर्फ दस टक्का फीमेल्स या औरतों में होता है। इसका कारण है कि टेस्टिस यानी टट्टे ये पेट से नीचे की तरफ जब बच्चा माँ की गोद में होता है, पेट में होता है, तब ये टट्टे ऊपर से नीचे चले जाते हैं। उसके साथ एक टनल बन जाता है जो एक साल नौ महीने या एक साल में बंद होना ज़रूरी है, पर काफ़ी केसेस में ये थोड़ा डिलेड बंद हो जाता है या लेट बंद हो जाता है। इसकी वजह से ये मर्दों में ज़्यादा तरीके से दिखाई देता है। फीमेल्स में Inguinal Hernia सिर्फ दस टक्का फीसदी है, पर उनमें femoral hernia एक दूसरा प्रकार है hernias का, जांघों में जो होने वाला है, तो ये ज़्यादा तरीके से दिखाई देता है क्योंकि उनका पेल्विस का स्ट्रक्चर वाइड होता है। तो फीमेल्स में Inguinal Hernia में femoral hernias ज़्यादा होने का चांसेस है। तो इसके टाइप्स, Inguinal Hernia के टाइप्स अगर हम देखें तो एक direct hernia है, ये indirect hernia है। ये hernia कहाँ पे स्थित है इस पे ये डायरेक्ट या इनडायरेक्ट डिसाइड होता है। उसके साथ ही ये एक ही साइड का है या दोनों साइड का है, तो इस पे यूनिलैटरल या बायलैटरल बोला जाता है इसको। तीसरा है ये hernia कौन सी स्टेज में है, ये मेरे अन्य वीडियो में हम देख सकते हैं इसके स्टेजेस क्या है। तो ये रेड्यूसेबल है, मंदर, मतलब अंदर जाने वाला hernia है। ये इरेड्यूसेबल है, माने अंदर नहीं जाता है, या कॉम्प्लिकेटेड hernia है जिसमें आंत की रुकावट रुक गई है, जिसको हम ऑब्स्ट्रक्टेड hernia बोलते हैं, या खून अगर बंद हो गया है तो उसको स्ट्रैंगुलेटेड बोलते हैं। तो ये है मुख्यतः Inguinal Hernia के प्रकार। इसके लक्षण क्या है? ये एक छोटा सूजन दिखाई देता है जांघों में जो बढ़ता जाता है।
ये थोड़े दिनों के बाद बढ़ता चला जाता है। पहले स्टेजेस में वो ये जो सूजन है ये रात में रेस्ट करने से कम हो जाती है, दिन में काम करने से बढ़ती रहती है, तो इसको रिड्यूसेबल स्टेज हम बोलते हैं। ये हो गए Inguinal Hernia के लक्षण। कुछ लोगों में स्पोर्ट्स hernia नामक एक प्रकार है, ये दिखाई देता है एथलीट्स में, जो हेवी एक्सरसाइज करते हैं या बहुत एथलेटिक है, उन लोगों में सडन मूवमेंट्स की वजह से कभी-कभार जांघों के जो स्नायु है उनमें आ, कुछ इंजरी हो जाती है और उस उनको पहला लक्षण दिखाई देता है सिर्फ दर्द होना, पर वहाँ पे सूजन नहीं दिखाई देती है और ये discomfort उनको हमेशा रहती है और जब भी खेलने जाते हैं तो दर्द बढ़ जाता है। कुछ सालों बाद वहाँ पे hernia दिखाई देता है, तो ये होता है स्पोर्ट्स hernia. तो इसके कारण, hernia होने के कारण हम जान सकते हैं। अन्य वीडियोस में इसमें मैंने डिटेल में सब चीज़ें बताई है। तो वज़न उठाने का अगर काम है, वेट लिफ्टिंग, अगर व्यक्ति को खांसी है अस्थमा की वजह से या टीबी की वजह से, या कब्ज़ की बीमारी है कॉन्स्टिपेशन, या hernia फैमिलियल भी हो सकता है जेनेटिक कोलाजन डेफिशिएंसी की वजह से, और ये ऑपरेशन के बाद या ट्रॉमा यानी एक्सीडेंट के बाद भी हो सकता है। तो ये है सामान्य कारण Inguinal Hernia होने के। इसके बाद हम जानेंगे कि इसकी इन्वेस्टिगेशंस यानी जांच कौन सी की जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट जांच है क्लिनिकल एग्जामिनेशन, यानी डॉक्टरों से की जाने वाली एग्जामिनेशन। Hernia एक क्लिनिकल डायग्नोसिस है, तो ये ज़रूरी है आप सर्जन को दिखाइए। जांघों में सूजन अन्य कारणों से भी हो सकती है, जैसे हाइड्रोसील है, टेस्टिस की कैंसर्स है, या टेस्टिस में जाने वाली खून की जो नलियाँ है उसमें सूजन आने की वजह से, जिस कंडीशन को हम वेरिकोसील बोलते हैं। और कुछ सारी चीज़ें हैं जो hernia जैसे दिख सकती है, पर क्लिनिकल एग्जामिनेशन में ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। तो ज़रूरी है कि आप पहले सर्जन को दिखाइए।
सोनोग्राफी एक ज़रिया है जिससे hernia कौन सा है, कितना बड़ा है, एक साइड पे है, दोनों साइड पे है, ये पता चलता है। कॉम्प्लिकेटेड hernias, बहुत बड़े hernias जो हुए हैं उनके लिए कई बार सीटी स्कैन बोला जाता है। और जैसे मैंने बोला स्पोर्ट्स hernia या सिर्फ जांघों में दर्द है, उसका सूजन नहीं दिखाई दे रहा है, hernia की शंका है, उस सिचुएशंस में एमआरआई भी, भी बोला जाता है। तो ये हो गए इन्वेस्टिगेशंस यानी जांच, hernia के लिए की जाने वाली जांच। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि hernia की, जांघों की hernia की ट्रीटमेंट कैसे की जाती है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि इसके लिए कोई दवाई या कोई एक्सरसाइज, ये दोनों चीज़ें मना है। Hernia अगर आप एक्सरसाइज करते हैं तो बढ़ता चला जाता है, तो ज़रूरी है जब इसका निदान हो तो आप इसका सर्जन को दिखा के इसका ऑपरेशन करवा लीजिए, दूसरा कोई तरीका नहीं है। ये बढ़ता जाता है, जितना hernia बड़ा हो जाता है उतना ट्रीटमेंट उसका दिन ब दिन मुश्किल हो जाती है। तो surgery में इसके दो तरीके हैं, एक है ओपन ऑपरेशन, दूसरा है दूरबीन से किया जाने वाला laparoscopic ऑपरेशन। अब कौन सा ऑपरेशन अच्छा है ये काफ़ी सारी चीज़ों पे निर्भर रहता है। ये hernia एक साइड का है या दो साइड का है, पेशेंट यंग है ओल्ड है, ये कितना कॉम्प्लिकेटेड है, इसको पेशेंट को एनेस्थीसिया कौन सा दिया जा सकता है। पर जनरली अगर देखें तो यूनिलैटरल मतलब यानी एक साइड का अगर hernia है, यंग पेशेंट है, तो ओपन ऑपरेशन किया जा सकता है। बायलैटरल hernia मतलब दोनों साइड का hernia, मिडल एज पेशेंट जिनको डायबिटीज़ है या ओबेसिटी है या जिनको कम से कम ज़ख्म होना ये एक रिक्वायरमेंट है, तो उनको लैप्रोस्कोपी ऑपरेशन करना ज़्यादा उचित है। तो और एक चीज़ हमने ट्रीटमेंट में जानना ज़रूरी है कि मैश, जाली का प्रयोग करे कि ना करे। काफ़ी सारे लोग हमें ये सवाल पूछते हैं कि जाली यूज़ करना चाहिए कि नहीं। मैं बताना चाहता हूँ कि जिधर हम यूज़ कर सकते हैं उधर जालू जाली यूज़ करना अच्छी बात है। हम सिर्फ यंग पेशेंट्स में 16 साल के नीचे वाले लड़कों में हर मैश या जाली हम यूज़ नहीं करते हैं। इन्फेक्टेड केसेस में जाली यूज़ नहीं करते हैं।
और कुछ स्पेशल सिचुएशंस में हम अवॉइड करते हैं, पर बाय एंड लार्ज जहाँ हो सके वहाँ पे जाली यूज़ करना ज़रूरी है, अच्छा है, उससे hernia दोबारा होने के चांसेस कम रहते हैं। ट्रीटमेंट के बाद कौन सी सावधानियाँ आपको बरतनी है ये अन्य वीडियो में हम देख सकते हैं। अगर यह hernia हमने ट्रीटमेंट नहीं लिया है तो इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं ये हम जानेंगे। मेन कॉम्प्लिकेशन है इसका ऑब्स्ट्रक्शन और स्ट्रैंगुलेशन, मतलब आंत की रुकावट आ जाना और उसका खून कम पड़ जाना। तो इस सिचुएशन में इमरजेंसी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। इमरजेंसी ऑपरेशन में आंत कभी कभार कट करनी पड़ती है, जोड़नी पड़ती है। उस सिचुएशन में हम जाली नहीं बिठा सकते हैं और जाली अगर हम नहीं बिठाते हैं तो hernia दोबारा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो एक छोटी चीज़ जो अपने आप कम हो रही थी रिड्यूसेबल hernia से हम स्ट्रैंगुलेटेड hernia की स्टेज में अगर जाते हैं तो कॉम्प्लिकेशंस बढ़ने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि अर्ली स्टेजेस में इसका जांच करवा के इसकी ट्रीटमेंट लेना उतनी ही ज़रूरी है। एंड में हम देखेंगे कि hernia प्रिवेंशन यानी hernia से कैसे बचे। तो जिन लोगों का वज़न उठाने का काम है तो उनको वज़न उठाने का सही तरीका जानना ज़रूरी है। वज़न उठाते वक्त सपोर्टर्स यूज़ करना ज़रूरी है। लॉन्ग स्टैंडिंग जिनका काम है उनको भी सपोर्टर्स यूज़ करना ज़रूरी है। उसके साथ ही जिनको अन्य प्रॉब्लम्स है जैसे क्रॉनिक कफ है, कब्ज़ है, यूरिनरी कंप्लेंट्स है, तो इनका ट्रीटमेंट ज़रूरी है। आ, उसके साथ ही अगर ओपन ऑपरेशन किया गया है तो डॉक्टरों द्वारा बताई गई चीज़ें फॉलो करना ज़रूरी है। दोस्तों और एक ज़रूरी बात है, कोई मेडिसिन काम नहीं करता है, एक्सरसाइज हमने अवॉइड करनी चाहिए। उसके साथ ये भी देखना ज़रूरी है कि hernia बेल्ट्स एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी बार बताई जाती है hernia प्रिवेंशन के लिए, पर मैं बताना चाहता हूँ ये बेल्ट्स अगर आप ज़्यादा देर इस्तेमाल करते हैं तो hernia के ऊपर की जो स्किन है वो पतली हो जाती है, अल्सर्स हो सकते हैं उसमें और सब्सिक्वेंट hernia का ऑपरेशन उस वजह से मुश्किल होता है। तो hernia बेल्ट्स, मेडिसिन और एक्सरसाइज, ये तीनों चीज़ें hernia के लिए हानिकारक है। इसका सही तरीका सिर्फ surgery है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने inguinal hernia यानी जांघों में होने वाले hernia के बारे में पूरी जानकारी ली है। उसके टाइप्स क्या है, उसके लक्षण क्या है, किन वजहों से ये ऑपरे hernia होता है, इसके इन्वेस्टिगेशंस यानी जांच क्या है, ट्रीटमेंट क्या है, अगर ट्रीटमेंट ना ली गई तो कॉम्प्लिकेशंस क्या है और hernia होने से कैसे बचें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।